तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तरबूज की शुरुआती अवस्था में आने वाले मुख्य रोग और उनके उपाय के बारे में। दोस्तों, अगर आप वाटरमेलन की खेती करते हैं तो ये वीडियो आपको पूरा देखना चाहिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप शुरुआती अवस्था में जो भी रोग आते हैं उनके बारे में बताऊंगा और प्रिवेंटिव स्टेप आप कौन कौन से ले सकते हैं जिससे आपकी जो तरबूज की फसल है उसमें कम से कम रोग आए और कम से कम आपको स्प्रे करने पड़े। क्योंकि दोस्तों, शुरुआती अवस्था में जो रोग आते हैं उन पर अगर हम ध्यान नहीं देते हैं, ठीक से उनका ट्रीट नहीं किया जाता है, तो धीरे धीरे एक तरह से वायरस का रूप ले लेते हैं और आपकी जो तरबूज की फसल है उसमें काफ़ी आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। क्योंकि वो छोटे मोटे जो शुरुआत में जो रोग आते हैं उनको हम हल्के से स्प्रे में कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन एक बार जो वायरस का रूप ले लेता है उसके बाद में आसानी से उसको कंट्रोल भी नहीं कर सकते, आपका खर्चा भी बढ़ जाएगा, स्प्रे भी आपको ज़्यादा करने पड़ेंगे और उत्पादन भी आपको काफ़ी हद तक कम मिल सकता है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दें ताकि खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियो आपको सही जानकारी के साथ मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Khet kisan jhunjhunu में और मैं हूँ आपका दोस्त sureshsihag। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं तरबूज की फसल में जो शुरुआती अवस्था में जो रोग आते हैं वो कौन-कौन से आते हैं। सबसे पहले कौन से कीटों का जो है आक्रमण होता है अपने तरबूज की फसल में। दोस्तों, जैसे ही थोड़ा सा क्लाइमेट चेंज होता है, टेम्परेचर जैसे ही बढ़ने शुरू होते हैं और अपना जो तरबूज है वो तीन चार पत्तों का होना शुरू होता है, उसी समय जो है हैफिड और जैसिड जैसे रोग हैं हमारी तरबूज में अटैक कर देते हैं। यानी दोस्तों, हरा तेला माहू, माहू के नाम से ज़्यादा जानते हैं और हरे रंग का तेला आता है उसको भी तेलिया भी बोलते हैं, काले रंग का भी आता है। तो इस तरह के जो रोग होते हैं, एक तरह से चेपा होता है, वो चेपा के नाम से भी उसको कई किसान जानते हैं, ज़्यादातर उसको तेलिया के नाम से जाना जाता है अपने एरिया में। आपके एरिया में क्या बोलते हैं उसको आप बता दीजिएगा। हरे कलर का भी आता है और ब्लैक कलर का भी आता है। सबसे ज़्यादा शुरुआत में उसी का अटैक होता है और हम ज़्यादातर किसान उसको शुरुआती अवस्था में देख लेते हैं तो उसको इग्नोर कर देते हैं कि तेलिया है, धीरे धीरे धूप से ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। शुरुआत में उसी का अटैक धीरे धीरे होता है और उसके बाद पत्ते मुड़ने शुरू हो जाते हैं और धीरे धीरे वही रोग उसके बाद जो है वही रोग एक तरह से वायरस का अटैक ले लेता है, क्योंकि उसके बाद और कीटों का भी आगमन अपनी फसल में हो जाता है। व्हाइट फ्लाई हुई, थ्रिप्स हुई, इस तरह के जो कीट होते हैं उनका भी आगमन हो जाता है अपनी तरबूज की फसल में और देखते ही देखते जो रोग है वो बड़े हो जाते हैं, यानी वायरस का रूप ले लेते हैं और उसके बाद अपना जो खर्चा है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे हम प्रिवेंटिव सॉल्यूशन की। ऐसा कौन सा स्टेप आपको अपनाना है शुरुआती अवस्था में कि आपको जो है शुरुआत में incecticide का उपयोग भी ना करना पड़े और आपका जो इस तरह के जो रोग आते हैं, एफिड और जैसिड जैसे रोग आते हैं, वो आपकी तरबूज की फसल से लगभग दूर रहें। तो इसके लिए आप दोस्तों मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि शुरुआती अवस्था में आप नीम ऑयल का प्रयोग करें। जैसे ही आपका जो तरबूज है वो दो तीन पत्तों का हो जाए, जैसे ही आपको लगे कि अब इसमें स्प्रे करना चाहिए तो उस समय आप नीम ऑयल का प्रयोग करें। शुरुआती अवस्था में आप नीम ऑयल का प्रयोग करेंगे, दो तीन सात आठ दिन से आप नीम ऑयल का प्रयोग करते रहेंगे तो लगभग निन्यानवे परसेंट चांस है कि उसमें माहू का अटैक नहीं होगा और आपको शुरुआती अवस्था में incecticide का प्रयोग नहीं करना पड़ेगा। ये तो हो गई आपको प्रिवेंटिव सॉल्यूशन की बात। और उसके बावजूद अगर आपके फसल में तेलिया का प्रकोप हो जाता है, अगर आपने नीम ऑयल का प्रयोग नहीं किया है या करने के बावजूद अगर तेलिया का प्रकोप हो जाता है, हेफिड और जैसिड जैसे रोग आ जाते हैं आपकी तरबूज की फसल में, तो शुरुआती अवस्था में सबसे पहला जो आपको स्प्रे लेना है तरबूज की फसल में वो आपको लेना है thiamethoxam पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी।
यानी दोस्तों शुरुआत में आपको हैवी incecticide का उपयोग नहीं करना है, तो शुरुआत में आप thiamethoxam 25 परसेंट डब्ल्यू जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। पाँच ग्राम प्रति टैंक के हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। डोज भी आपको कमी रखना है, जो मैंने बताया है वही डोज आपको रखना है। केवल पाँच ग्राम प्रति टैंक के हिसाब से आपको स्प्रे अपनी तरबूज की फसल में कर देना है। और हैफिड और जैसिड जैसे जो रोग हैं, माहू वगैरह, शुरुआती अवस्था में ये मानिए आप जितने भी रोग आपकी तरबूज की फसल में आते हैं, कोई भी रोग आपकी जो तरबूज की फसल है उसमें नहीं आएगा और आपकी तरबूज की फसल एकदम सही रहेगी। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, कभी भी आपको रिपीट स्प्रे नहीं लेना है, यानी एक ही स्प्रे को बार बार काम में नहीं लेना। जैसे शुरुआत में आपने thiamethoxam ले लिया, उसके बाद में आपने लैम्डा साइक्लोथ्रीन ले लिया, उसके बाद में आपने इमिडाक्लोप्रिड सत्रह परसेंट ले लिया, इस तरह से आपको चेंज कर करके आपको स्प्रे लेने हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।